नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Vidhilogy पर। आज हम शुरू करने जा रहे हैं एक नया सब्जेक्ट जिसका नाम है Motor Vehicle Act 1988। दोस्तों, इसे शुरू करने से पहले हम देख लेते हैं एक ब्रीफ हिस्ट्री कि क्या इसके पहले इंडिया में कोई प्रोविजंस थे मोटर व्हीकल से रिलेटेड। तो दोस्तों, सबसे पहले इंडिया के अंदर जो मोटर व्हीकल्स का स्टार्ट है वह माना जाता है नाइनटीन सेंचुरी के एंड से। नाइनटीन सेंचुरी का जो एंड था तब से ही इंडिया के अंदर मोटर व्हीकल से रिलेटेड जो प्रोविजंस थे वो बनाए जाने लगे थे। सबसे पहला जो लॉ आया वो था the Indian motor vehicle act 1914, जो कि ब्रिटिश इंडिया के टाइम पर आया। फिर जो दूसरा लॉ था जिसने 1914 के मोटर व्हीकल एक्ट को रिप्लेस किया उसका नाम था मोटर व्हीकल एक्ट 1939। इसके बाद जो नया एक्ट आया मोटर व्हीकल एक्ट 1988, जिसे कि हम आज पढ़ रहे हैं। दोस्तों, जो मोटर व्हीकल एक्ट 1988 आया इसके अंदर कई बार टाइम टू टाइम अमेंडमेंट्स हुए हैं, लेकिन जो मेजर अमेंडमेंट्स हैं जैसे कि अभी लेटेस्ट 2019 का जो अमेंडमेंट इसमें हुआ है उसके बारे में हम इसके जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं या जो इंपॉर्टेंट प्रोविजंस जो इसके अंदर चेंजेस हुए हैं उन सभी के बारे में हम आगे वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। जितने भी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हमारे एग्जाम पर्पज से इंपॉर्टेंट हैं उन्हें हम यहाँ पर जो है डिस्कस करेंगे। तो दोस्तों, इसका जो सेक्शन वाइज प्रोविजंस हैं उसे शुरू करने से पहले हम एक और चीज़ इसकी समझ लेते हैं कि आखिर मोटर व्हीकल एक्ट क्या-क्या कवर करता है या इसके अंदर क्या-क्या जो बातें हैं उनसे रिलेटेड यहाँ पर प्रोविजंस किए गए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो जो मोटर व्हीकल एक्ट है वो प्रोविज़न करता है जितने भी मोटर व्हीकल्स हैं उनके रजिस्ट्रेशन से रिलेटेड। दूसरा, उनके अंदर जो ड्राइवर्स या जो कंडक्टर्स हैं उनके जो लाइसेंस होंगे वो कैसे प्रोवाइड किए जाएंगे, उसकी प्रोसेस क्या होगी उससे रिलेटेड। थर्ड, ये जो है कंपलसरी बनाता है कि हर जो मोटर व्हीकल है उसका इंश्योरेंस होना ही चाहिए। इसके अंदर जो ये प्रोविज़न किया गया है इसका जो रीज़न है वो यही है कि अगर इन केस ऑफ एक्सीडेंट जो थर्ड पार्टी होती है जिसको जो है यहाँ पर जो विक्टिम होता है उसको कंपेंसेट किया जा सके, इसलिए थर्ड पार्टी इंश्योरेंस जो है यहाँ पर कंपलसरी किया गया है। तो ये सब क्यों किए गए हैं, कब किया गया, ये सारे जो चीज़ें हैं वो हम लोग आगे की जो प्रोविजंस है उसमें बात करने वाले हैं। इसके साथ ही दोस्तों इसके अंदर और भी प्रोविजंस हैं जो कंपेंसेशन या लायबिलिटीज़ या ऑफेंसेस क्या होंगे, पेनल्टीज़ क्या होंगी, इन सबसे रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो हम आगे बात करने वाले हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट बात दोस्तों, इसके अंदर जो डेफिनेशन वाला पार्ट है उसमें बहुत सारी डेफिनेशन ऐसी हैं जो इंपॉर्टेंट हैं, जो आपको एग्जाम में पूछी जा सकती है, तो उसे ज़रूर ध्यान से देखिएगा। जो इंपॉर्टेंट है वो तो हम यहाँ पे स्लाइड में कवर कर ही रहे हैं, लेकिन फिर भी एक बार आप उसको रीड ज़रूर करिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब our channel, और अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आती है तो उसे लाइक और शेयर ज़रूर करें।
Motor Vehicles Act 1988, मोटर यान अधिनियम 1988। दोस्तों, यह जो अधिनियम है इसे हम लेटेस्ट अमेंडमेंट जो इसका हुआ है उसके साथ ही पढ़ने वाले हैं, लेकिन उसे शुरू करने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट बातें जो आपको याद रखनी है कि जब भी आप कोई एक्ट पढ़ते हैं, उसका वीडियो देखते हैं, तो बेयर एक्ट ज़रूर साथ में रखें, क्योंकि यहाँ पर सारी ही चीज़ें हम एक साथ मेंशन नहीं कर सकते। इसलिए जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स होते हैं वो हम नोट डाउन कर देते हैं और जो डिक्टेट किए जाते हैं उसे भी आप उसी वक्त जब आप बेयर एक्ट लेकर बैठे हैं तो वहीं पर उसे नोट डाउन कीजिए। इससे लास्ट मोमेंट पे आपको परेशान नहीं होना पड़ेगा। तो हम शुरू करते हैं मोटर व्हीकल्स एक्ट। इसका अधिनियम संख्या क्रमांक एक्ट नंबर है 59 ऑफ 1988। राष्ट्रपति की अनुमति इसे 14 अक्टूबर 1988 को प्राप्त हुई और यह लागू हुआ came into force on first July 1989। ये जो लागू होने की दिनांक है ये आपको याद रखनी है कि ये कब लागू हुआ था, तो फर्स्ट जुलाई 1989। इससे पहले के जो एक्ट थे उसके बारे में हमने आपको ऑलरेडी इसका जो इंट्रोडक्शन पार्ट है उसमें बताया है। इसका जो विस्तार है वो संपूर्ण भारत पर है। इसके अंदर टोटल 14 चैप्टर्स हैं और 217 ए सेक्शंस हैं और दो अनुसूचियां हैं, जिसमें से एक अनुसूची हटा दी गई है, लेकिन हमें जो है टोटल याद रखना है कि इसके अंदर कितनी अनुसूचियां हैं, तो दो अनुसूचियां हैं। सेक्शन टू, डेफिनेशंस, परिभाषाएं। हमने कोशिश की है कि जितनी भी इम्पोर्टेंट जो है डेफिनेशंस हैं वो हम यहाँ कवर करें, लेकिन फिर भी अगर आपको कोई डाउट आता है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं या आप हमें मेल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम देखते हैं एडाप्टेड व्हीकल, रूपांतरित यान क्या होगा। रूपांतरित यान means either specially designed and constructed for the use of a person suffering from any physical defect or disability, यानी कि कोई व्यक्ति जो शारीरिक विकार या निशक्तता से पीड़ित है उसके लिए यदि किसी व्हीकल को यानी कि मोटर यान को मॉडिफाई किया जाता है, रूपांतरित किया जाता है, तो उसे जो है एडाप्टेड व्हीकल कहा जाएगा। तो यह जो डेफिनेशन है आपको ये अच्छे से याद रखनी है क्योंकि ये इंपॉर्टेंट है और इस बार इसका एग्जाम में जो पूछे जाने का चांसेस है वो बहुत ज़्यादा है। उसके बाद वन ए एग्रीगेटर यानी कि समूह क्या होगा। तो aggregator means a digital intermediary और market place for a passenger to connect with a driver for the purpose of transportation, यानी कि समूहक से कोई डिजिटल मध्यवर्ती या किसी यात्री के लिए परिवहन के प्रयोजन के लिए चालक से संयोजित होने के लिए कोई बाजार स्थान अभिप्रेत है। एग्रीगेटर का जो है मीनिंग क्लियरली वही है कि जहाँ से वह जो बस ड्राइवर हो सकता है या ट्रांसपोर्ट से रिलेटेड जो दूसरे ड्राइवर्स हैं उनसे जो कनेक्ट होने के लिए जो जगह मिलती है उसे यहाँ पर एग्रीगेटर कहा गया है।
इसके बाद नंबर टू, आर्टिकुलेटेड व्हीकल, संलग्न यान क्या होगा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जा चुका है और इस बार भी चांसेस हैं, इसलिए इस डेफिनेशन को और इससे रिलेटेड जो पॉइंट्स हैं वो आपको याद रखने हैं कि संलग्न यान क्या होता है। तो संलग्न यान means a motor vehicle to which a semi trailer is attached. तो इसके अंदर जो अर्ध ट्रेलर जो है किसी मोटर यान से अगर अटैच है तो उसे यहाँ पर आर्टिकुलेटेड व्हीकल यानी कि संलग्न यान कहा जाता है। जैसे आपने बहुत सी बार देखा होगा ट्रक के पीछे जो ट्रेलर्स अटैच होते हैं वही यहाँ पर आर्टिकुलेटेड व्हीकल के अंदर आते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं, इन्हें आप आपके बैरक में हाईलाइट कर लीजिएगा। फोर ए कम्युनिटी सर्विस, समुदाय सेवा क्या होती है? तो समुदाय सेवा means an unpaid work which a person is required to perform as a punishment for an offence committed under this act. इसके अंदर ये जो फोर ए जो डेफिनेशन के अंदर जोड़ा गया है यह भी 2019 के अमेंडमेंट के द्वारा जोड़ा गया। इसका तात्पर्य है कि ऐसा कोई कार्य अभिप्रेत है जिसका किसी व्यक्ति द्वारा इस अधिनियम के अधीन किए गए किसी अपराध के लिए दंड के रूप में किया जाना अपेक्षित है। यानी कि इस अधिनियम के अंदर यदि किसी व्यक्ति ने कोई अपराध किया है और उसे अगर कोई दंड दिया गया है और उस पनिशमेंट यानी कि जो दंड दिया है, जो पनिशमेंट दिया है, उसमें यदि कोई सामुदायिक सेवा का उसे दंड दिया है तो वो यहाँ पर जो है अभिप्रेत है, यानी कि उसका जो वर्क बाकी है उससे यहाँ पर मतलब होता है कम्युनिटी सर्विस। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है। ट्वेल्व ए गोल्डन आवर, स्वर्णिम घंटा क्या होगा? Means the time period lasting one hour following a traumatic injury during which there is highest likelihood of preventing death by providing prompt medical care. यह भी जो है इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, इसके भी एग्जाम में आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। स्वर्णिम घंटा से तात्पर्य है क्षति के पश्चात, यानी कि अगर कोई इंजरी होती है या एक्सीडेंट होता है तब ऐसी स्थिति में उसके बाद जो एक घंटे तक रहने वाली कालावधि है, यानी कि एक्सीडेंट के बाद जो एक घंटा होता है उसे यहाँ पर जो है गोल्डन आवर कहा गया है, जिसके दौरान यदि तुरंत चिकित्सालय या चिकित्सा देखरेख प्रदान करके जो है मृत्यु को निवारित करने की अधिकतम संभावना होती है, तो इसलिए इसे गोल्डन आवर कहा जाता है। तो इसको आपको हाईलाइट कर लेना है, यह इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है। उसके बाद जो है टू ए, जिसके अंदर e cart and e rickshaw से रिलेटेड जो है प्रोविज़न किए गए हैं। इसके अलावा इसमें और भी डेफिनेशंस हैं जो एक बार आप रीड कर सकते हैं, लेकिन एग्जाम पर्पज से जो इंपॉर्टेंट है वो हमने यहाँ पर कवर की है। ई कार्ट और ई रिक्शा से रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो नंबर जो डेफिनेशन टू ए और उसके बाद two B promotion of innovation के बारे में किया गया है। तो ई रिक्शा और ई रिक्शा और ई गाड़ी से जो प्रोविज़न किए गए हैं उसमें कहा गया है कि सेक्शन सेवन की जो सब सेक्शन वन है उसके परंतु यानी कि जो प्रोविज़ो और सेक्शन नाइन की सब सेक्शन टेन में जैसा अन्यथा उपबंधित है उसके सिवाय इस अधिनियम के उपबंध ई गाड़ी और ई रिक्शा को लागू होंगे। यानी कि सेक्शन सेवन सब सेक्शन वन और सेक्शन नाइन सब सेक्शन टेन, ये जो दो सेक्शन यहाँ दिए गए हैं उसके जो प्रोविज़न है वो यहाँ पर लागू नहीं होंगे ई कार्ट और ई रिक्शा को। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको वहाँ पर हाईलाइट कर लेना है। Section seven subsection one, section nine subsection ten, ये दो जो सेक्शन हैं ये यहाँ पर लागू नहीं होंगे ई गाड़ी और ई रिक्शा को। उसके बाद बात करते हैं promotion of innovation to be, नव परिवर्तन का संवर्धन। अब इसमें सिर्फ आपको इतना याद रखना है कि जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वह इस अधिनियम के अंदर यदि किसी व्हीकल को जो है मॉडिफाई किया जाता है या कोई उसके साथ नया परिवर्तन किया जाता है या इनोवेशन किया जाता है तो उसे परमिशन जो है केंद्र सरकार द्वारा दी जाएगी। बस इतना ही आपको यहाँ पर याद रखना है। तो जो इंपॉर्टेंट डेफिनेशन हमने यहाँ कवर की है उसे आप एक बार हाईलाइट कर लीजिएगा और अच्छे से पढ़ लीजिएगा, क्योंकि क्वेश्चन पूरी डेफिनेशन से कहीं से भी बन सकता है। Chapter two, licensing of drivers of motor vehicles, motor यानों के चालकों का अनुज्ञापन, यानी कि जो मोटर व्हीकल है उसे चलाने के लिए जो ड्राइवर को लाइसेंस दिया जाता है वो कैसे दिया जाएगा, कब जो है लाइसेंस आवश्यक होगा, इन सभी के बारे में जो प्रोविज़न है वो चैप्टर टू के अंदर किया गया है। तो इसके जो इंपॉर्टेंट सेक्शंस हैं वो हमने यहाँ कवर किए हैं। सबसे पहले देखते हैं section three, necessity for driving licence, चालन अनुज्ञप्ति की आवश्यकता। तो यह कब होगी? तो इसमें कहा गया है कि कोई भी व्यक्ति यदि किसी पब्लिक प्रॉपर्टी पर यानी कि सार्वजनिक स्थान में मोटर यान तभी चलाएगा जब उसके पास यान चलाने के लिए प्राधिकृत करते हुए उसके नाम में दी गई प्रभावी चालन अनुज्ञप्ति यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस हो। तो ये यहाँ पर कंपलसरी किया गया है कि विदाउट ड्राइविंग लाइसेंस आप पब्लिक प्लेस पे व्हीकल नहीं चला सकते। तो यही आपको याद रखना है, कौन सी प्लेस पे, पब्लिक प्लेस पे। Section four, age limit connection with driving of motor vehicles, motor यान चलाने के संबंध में आयु सीमा। अब यहाँ पर अलग-अलग तीन से चार तरीके की जो है आयु सीमा बताई गई हैं। अगर आपको मोटर व्हीकल चलाना है तो क्या आयु सीमा रहनी चाहिए। तो सबसे पहले एट पब्लिक प्लेस, ये भी यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट जो पॉइंट है याद रखना है कि कहाँ पर सार्वजनिक स्थान के ऊपर ही इसके बारे में बात की जाती है। तो एनी पर्सन जो 18 ईयर्स ऑफ एज है यानी कि 18 वर्ष की उम्र जिसने प्राप्त कर ली है वह यहाँ पर जो है ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है। लेकिन इसके अंदर जो ट्रांसपोर्टेशन से रिलेटेड है यानी कि जो परिवहन से रिलेटेड जो व्हीकल्स हैं, जो ट्रांसपोर्ट बस हो गई, ट्रक हो गया, तो ये जो व्हीकल्स हैं वो 18 ईयर्स ऑफ एज वाले को नहीं मिलेगा उसका लाइसेंस। और उसके बाद 16 टू 18 ईयर्स ऑफ एज अगर आप हैं तो उसके लिए जो मोटर व्हीकल यानी कि जो मोटर यान है वह 50 सीसी से अधिक का नहीं होना चाहिए। 50 सीसी तक की जो गाड़ी है वह 16 से 18 वर्ष के का जो व्यक्ति है वह उसके लिए लाइसेंस के लिए अप्लाई कर सकता है। इसके बाद as per section 18 no person under the age of 20 years shall drive transport vehicle. जैसा कि हमने आपको बताया कि 20 ईयर्स से कम का जो व्यक्ति है वह परिवहन से रिलेटेड जो व्हीकल्स हैं उन्हें नहीं चलाएगा। लेकिन जो ये सेक्शन 18 बताया गया है उसे भी आपको याद रखना है, ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है, इसे हमने कवर किया है। सेक्शन 18 में बताया गया है कि सेंट्रल गवर्नमेंट यानी कि केंद्र सरकार के जो व्हीकल्स हैं उन्हें चलाने के लिए जो अनुज्ञप्ति दी जाती है वह किस प्रकार दी जाती है, तो वो आपको यहाँ पर याद रखना है। तो ये जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं हमने यहाँ कवर किए हैं, तो इसको एक बार आप आपके बेयर एक्ट में भी हाईलाइट कर लीजिएगा। सेक्शन 6, इसके पहले जो सेक्शन 5 है उसमें लायबिलिटी के बारे में बताया गया है कि जो सेक्शन 3 और सेक्शन 4 है यदि उसका कोई उल्लंघन करता है तो मोटर यान के जो ऑनर हैं उनकी लायबिलिटी क्या होगी। तो उनकी लायबिलिटी सिर्फ यही है कि उन्हें परमिशन ही नहीं देना है जो गाड़ी चलाने के लिए जो उसके लिए पात्र नहीं है उन्हें। तो इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ एक बार आप उसे रीड कर सकते हैं। Section 6, restrictions on the holding of driving licence, चालन अनुज्ञप्ति धारण करने पर निबंधन यानी कि रेस्ट्रिक्शन कब रोक लगाई जा सकती है। तो कोई भी व्यक्ति उस समय के दौरान जब वह तत्समय प्रवृत्त कोई चालन अनुज्ञप्ति धारण करता है, शिक्षार्थी अनुज्ञप्ति यानी कि लर्नर्स लाइसेंस या सेक्शन 18 के उपबंधों के अनुसार दी गई ड्राइविंग लाइसेंस के सिवाय या ऐसे दस्तावेज के सिवाय जिसमें उसमें विनिर्दिष्ट व्यक्ति को सेक्शन 139 के अधीन बनाए गए नियमों के अनुसार मोटर यान चलाने के लिए प्राधिकृत किया गया है, कोई अन्य चालन अनुज्ञप्ति धारण नहीं करेगा। तो सिर्फ उसके, उसे जिस ड्राइविंग लाइसेंस के लिए ऑथराइज किया गया है, जो है अधिकृत किया गया है, सिर्फ वही जो लाइसेंस है वो उसके पास होना चाहिए, इसके अलावा और कोई लाइसेंस वह धारण नहीं करेगा। Section 7, restrictions on the granting of learners licence for certain vehicles. अब ऐसे व्हीकल्स जिसके लिए शिक्षार्थी अनुज्ञप्ति यानी कि जो लर्नर लाइसेंस होता है वह कब नहीं दिया जाएगा। तो no person shall be granted a learner's licence to drive a transport vehicle unless he has held a driving licence to drive a light motor vehicle for at least 1 year. अब यहाँ पर जैसा कि हमने सेक्शन 4 में देखा कि वहाँ पर बताया गया है कि 20 वर्ष से जो कम उम्र के व्यक्ति हैं उन्हें यहाँ पर ट्रांसपोर्ट व्हीकल के लाइसेंस नहीं दिया जाएगा। तो उसी के साथ यहाँ पर एक प्रोविज़न किया गया है कि जो ट्रांसपोर्ट व्हीकल है उसे चलाने का जो लाइसेंस है वह तभी दिया जाएगा जब उस व्यक्ति के पास लाइट मोटर व्हीकल जो होते हैं यानी कि एल एम वी जो होते हैं उन्हें चलाने का एक वर्ष का उसके पास अनुभव हो और एक वर्ष से उसने जो है ड्राइविंग लाइसेंस एल एम वी के लिए प्राप्त किया हुआ हो, तभी जो है वह हैवी जो अपना ट्रांसपोर्ट व्हीकल होता है उसके लिए जो है अप्लाई कर सकेगा। Provided that nothing contain in this subsection shall apply to an e cart और ई रिक्शा, यानी कि इसमें जो प्रोविज़न किए गए हैं वह ई कार्ट और ई रिक्शा से रिलेटेड अगर बात आती है तो वहाँ पर लागू नहीं होंगे। तो यह हाईलाइटेड पॉइंट है, इसे आपको याद रखना है।
Section eight, grant of learners licence, यानी कि शिक्षार्थी जो अनुज्ञप्ति है वह कैसे दी जाएगी, उसके लिए कब अप्लाई किया जा सकेगा और जो है उसे अप्लाई किया जाता है तो उसके लिए क्या क्वालिफिकेशंस होनी चाहिए, इन सबसे रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो सेक्शन एट में किए गए हैं। लेकिन आपको यहाँ पर सिर्फ दो चीज़ें याद रखनी है कि लर्नर्स लाइसेंस के लिए प्रोविज़न कहाँ पर किया गया है सेक्शन एट में, और इसके लिए क्या कंडीशन फुलफिल होती है या फिर वो कहाँ पर अप्लाई कर सकेगा, तो वह जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है उसे एप्लीकेशन देगा कब और कहाँ पर, जहाँ वह मामूली तौर पर निवास करता है या अपना जो है कारोबार चलाता है, यानी कि उसका जो बिजनेस है वो जहाँ पर चलता है वहाँ पर वो अप्लाई कर सकेगा। और इसके साथ ही जिसमें धारा बारह में विनिर्दिष्ट वह विद्यालय या स्थान स्थित है जहाँ वह मोटर यान चलाना सीखता रहता है, तो ये दो जगह वह जो है अप्लाई कर सकता है लर्नर्स लाइसेंस के लिए और जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसके लिए भी। तो ये कॉमन पॉइंट है जो आपको याद रखना है। Section nine, grant of driving licence, चालन अनुज्ञप्ति कब दी जाएगी, तो इसके लिए आपको जो है ये पता होना चाहिए कि जो लर्नर्स लाइसेंस है जब वो दिया जाता है तो वो छः महीने के लिए वैलिड होता है, यानी कि सिक्स मंथ्स के लिए। उसके बारे में आगे बात करेंगे। उसके बाद जो है ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई किया जाता है। तो जब ड्राइविंग लाइसेंस के लिए अप्लाई किया जाएगा तो इसकी भी जो कंडीशंस हैं वो सेम होगी जो लर्नर्स लाइसेंस की थी, कि वह जहाँ रहता है या बिजनेस उसका जो चल रहा है या जहाँ वो मोटर यान चलाना सीख रहा है वहाँ सभी जगह पर वो अप्लाई कर सकता है। अब इसके साथ ही जो इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट है सेक्शन नाइन के, वो हमने यहाँ पर लिखे हैं, उन्हें आप जरूर देखिएगा। Where the applicant does not passes the test he may be permitted to reappear for the test after a period of seven days. यानी कि जब वो ड्राइविंग लाइसेंस के लिए जब उससे टेस्ट लिया जाएगा, उसका परीक्षण किया जाएगा और ऐसे टेस्ट में अगर यदि वो पास नहीं हो पाता है तो उसे टोटल यहाँ पर तीन चांस होते हैं। एक चांस में अगर वो पास नहीं हो पाया तो दो चांस और दिए जाएंगे, और यदि वह उन दो में भी नहीं हो पाता है तब ऐसी स्थिति में उस लास्ट टेस्ट से जब जब वो पास नहीं हुआ है उस लास्ट डेट की डेट से जो है दो मंथ यानी कि सिक्सटी डेज़ के बाद जो है उसे फिर से उस टेस्ट में अपीयर होने का चांस दिया जाएगा। तो यहाँ पर आपको कुछ चीज़ें याद रखनी है कि एक टेस्ट के बाद कितने दिन का गैप होगा, तो सेवन डेज़ का होगा, और जब तीन टेस्ट में भी अगर वो पास नहीं होता है तो कितने दिन का गैप होगा, तो सिक्सटी डेज़ का होगा। और उसके साथ ही उससे यहाँ पर जो है ऐसा समझा जाएगा कि उसे वापस से मोटर यान की जो एजुकेशन है वो वापस से लेनी चाहिए, सीखना चाहिए। तो सेक्शन नाइन के अंदर जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हमने यहाँ पर लिखे हैं, उसे आप एक बार राइट डाउन कर लीजिएगा। सेक्शन थर्टीन, इसके बीच के जो सेक्शन है सेक्शन टेन, इलेवन और ट्वेल्व, उसके अंदर सिर्फ आप उसकी जो हेडिंग है वो रीड कर सकते हैं, जैसा कि जो ये जो ड्राइविंग लाइसेंस है इससे रिलेटेड वहाँ पर प्रोविज़न किए गए हैं। तो अगर हम बात करें सेक्शन थर्टीन की, तो इसमें बोला गया है extent of effectiveness of licences to drive motor vehicles, यानी कि shall be effective throughout India, यानी कि संपूर्ण भारत में यह लागू होगा। तो इसमें बताया गया है कि जो मोटर व्हीकल के लिए जो आपको लाइसेंस दिया जाता है वो कहाँ, उसकी जो वैलिडिटी है वो कहाँ तक है, तो वो संपूर्ण भारत पर है। यदि आप किसी भी स्टेट के लाइसेंस को कैरी करते हैं या आपके पास कोई भी स्टेट का लाइसेंस है या इंटरनेशनल लाइसेंस है तो वो सभी जगह वैलिड होते हैं।
तो उसी के बारे में जो प्रोविज़न है वह सेक्शन 13 में किया गया है। तो उसकी सिर्फ जो हेडिंग है वो यहाँ पर आपको याद रखनी है। Section 14, currency of licenses to drive, currency of licenses to drive motor vehicles, यानी कि मोटर यानों को चलाने की अनुज्ञप्तियों को चा-, अनुज्ञप्तियों का चालू रहना। इसके अंदर प्रोविज़न किया गया है कि कौन सा जो लाइसेंस है वो कब तक वैलिड रहता है, उसकी जो टाइम लिमिट है वो कब तक रहती है। तो सबसे पहले लर्नर्स लाइसेंस जो कि 6 मंथ तक वैलिड रहता है जब वो डेट ऑफ इशू से। उसके बाद ड्राइविंग लाइसेंस इश्यूड और रिन्यूड, यानी कि ड्राइविंग लाइसेंस यदि नया बनाया गया है या उसे रिन्यू किया गया है तब उस स्थिति में क्या होगा। तो in case of transport vehicles, यानी कि जो परिवहन वाहन है उनसे रिलेटेड अगर कोई लाइसेंस बनाया गया है तो उसकी जो वैलिडिटी होती है वो 5 ईयर्स होती है। उसके साथ ही in case of transport vehicle carrying goods of dangerous और hazardous nature be effective for 3 years, यानी कि जो, अ, डेंजरस और हार्मफुल जो होते हैं ऐसे सब्सटेंस को कैरी करने वाले जो परिवहन वाहन हैं, यदि उसके लिए लाइसेंस लिया गया है तो उसका जो लाइसेंस होता है वो 3 वर्ष तक वैलिड होता है। तो ये दोनों आपको यहाँ पर याद रखना है क्योंकि कैटेगरीज यहाँ बना दी गई है। इसके बाद यहाँ पर एक, अ, जो है अलग से कैटेगरी बनाई गई है कि किस उम्र में लाइसेंस लिया जाएगा तो वो कब तक वैलिड रहेगा। नॉर्मल जो आप लाइसेंस लेते हैं एल एम वी या एच एम वी का, तो जो L M, L M V जो व्हीकल्स के आप लाइसेंस लेते हैं नॉर्मली, वह जो लाइसेंस होंगे वह यदि 30 वर्ष की आयु में प्राप्त, अ, 30 वर्ष की आयु यदि उसने प्राप्त नहीं की है और उस वक्त उसने अगर लाइसेंस लिया है तो वह 40 ईयर्स की एज अटेंड करने तक वैलिड रहता है। तो इस तरीके के प्रोविज़न इस सेक्शन में किए गए हैं, उन्हें आप एक बार देख सकते हैं, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है वो हमने यहाँ पर राइट डाउन कर दिए हैं। Section 15, renewal of driving licences, यानी कि जो ड्राइविंग लाइसेंस है, चालान अनुज्ञप्तियाँ हैं, उनका रिन्यूअल या उनका नवीकरण। तो इसके बारे में जो प्रोविज़न है वो सेक्शन 15 में किए गए हैं कि उनका नवीनीकरण कब किया जाएगा। तो उसकी समाप्ति की तारीख जो होती है, जो ड्राइविंग लाइसेंस दिया गया है उसमें लिखा गया है कि वो 5 वर्ष तक वैलिड है, तो जो लास्ट ईयर होगा उस वक्त उसके लिए वो, अ, रिन्यूअल के लिए अप्लाई कर सकते हैं, या उसके एक वर्ष यानी कि जो एंड हो गई है डेट, समाप्ति के एक वर्ष के भीतर जो है उसे अप्लाई करना होगा रिन्यूअल के लिए। और उसके बाद जो, अ, उसको एक्सेप्ट करना या नहीं करना, उसकी जो अथॉरिटी होगी वह लाइसेंसिंग अथॉरिटी जो है उनके पास होगी। इसके बाद section 16, revocation of driving licence on grounds of disease और डिसेबिलिटी। इसके अंदर ये बताया गया है कि जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसे रोग या निःशक्तता के आधार पर प्रतिसरण यानी उनका रिवोक कर देना। तो यह कब किया जाएगा? यदि जो है, अ, किसी धारा में या किसी लाइसेंसिंग अथॉरिटी के पास ये विश्वास करने का कारण है कि कोई व्यक्ति जो है उसके पास जो ड्राइविंग लाइसेंस है वह उससे ले लेना चाहिए क्योंकि उसे कोई, अ, जो है डिसीज़ हो गई है या डिसेबिलिटी के कारण अब व्हीकल नहीं चला सकता, तब ऐसी स्थिति में जो है उसका जो ड्राइविंग लाइसेंस है वो रिवोकेशन किया जाएगा।
इसके बाद सेक्शन 17 जिसमें बताया गया है चालान अनुज्ञप्तियाँ देने से इनकार करने या उनके प्रतिसरण यानी कि रिवोकेशन के आदेश तथा उनसे अपील। तो इस केस में अपील की व्यवस्था सेक्शन 17 में की गई है। जो अपील होगी वह जो लाइसेंसिंग अथॉरिटी है उससे ऊपर के जो अधिकारी हैं या प्राधिकारी हैं उन्हें की जाएगी और उनके द्वारा जो डिसीजन दिया जाएगा वह सर्वमान्य होगा। तो यही आपको यहाँ पर याद रखना है, इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ उसे आप बेयर एक्ट में हाईलाइट कर सकते हैं। सेक्शन 18 केंद्र सरकार के मोटर यानों को चलाने के लिए चालन अनुज्ञप्ति, driving licence to drive motor vehicles belonging to the central government. अब ये इंपॉर्टेंट सेक्शन है जिसके बारे में हमने पिछले सेक्शन में बात की। इसमें बताया गया है कि जो केंद्र सरकार है उसके द्वारा जो व्हीकल्स हैं, जो उसके व्हीकल्स हैं यानी कि जो केंद्र सरकार से रिलेटेड व्हीकल्स हैं जो उसमें यू जो उनके द्वारा चलाए जाते हैं, तो ऐसे व्हीकल्स के लिए जो लाइसेंस दिया जाएगा वह सेंट्रल गवर्नमेंट की जो अथॉरिटी है उसके द्वारा दिया जाएगा। और उसमें कंडीशन ये रहेगी कि जिस पर्टिकुलर व्हीकल को चलाने के लिए वो लाइसेंस दिया गया है वह सिर्फ उसी के लिए वैलिड होगा और किसी अन्य व्हीकल के लिए नहीं होगा। तो एक बार आप इस सेक्शन को रीड कर लीजिएगा, इतना ही यहाँ पर इंपॉर्टेंट है। Section 20 power of court to disqualify, न्यायालय की निर्हित करने की शक्ति। इसमें कहा गया है कि provided that in respect of an offence punishable under section 183 no such order shall be made for the first और सेकंड ऑफेंस। न्यायालय जो है यदि किसी व्यक्ति को इस अधिनियम के अंतर्गत यदि किसी अपराध के लिए दंडित या पनिशमेंट देता है, तब ऐसी स्थिति में न्यायालय को अगर यह उचित लगता है तो वह उस व्यक्ति का जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसे डिस्क्वालीफाई यानी कि निरहित कर सकेगा। लेकिन इसके साथ एक प्रोविज़ो दिया गया है जो हमने यहाँ मेंशन किया है कि provided that in respect of an offence punishable under section 183 of this act no such order shall be made for the first और सेकंड ऑफेंस, यानी कि पहले और द्वितीय अपराध के लिए इस अधिनियम के अंदर जो है उसके उसका जो लाइसेंस है उसे डिस्क्वालीफाई नहीं किया जाएगा। तो ये आपको यहाँ पर याद रखना है, जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है वो हमने यहाँ पर मेंशन किया है। सेक्शन 25 ए, इसके बाद के जो सेक्शन है सेक्शन 21, जिसके अंदर बताया गया है कि कुछ मामलों में चालान अनुज्ञप्ति का निलंबन यानी कि उसका सस्पेंशन कब किया जाएगा या उसका जो ड्राइविंग लाइसेंस है उसको कैंसिल कब किया जाएगा दोष सिद्धि के आधार पर, इन सबसे रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो 24 तक किए गए हैं। इसके बाद हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट है वह है section 25 A, national register of driving licences, यानी कि राष्ट्रीय रजिस्टर चालान अनुज्ञप्तियों के लिए। यह जो रजिस्टर होगा यह सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा प्रिपेयर किया जाएगा और यह जो रजिस्टर होगा इसमें जितने भी राज्य के अंदर ड्राइविंग लाइसेंस बनाए जाते हैं या मेंटेन किए जाते हैं उससे रिलेटेड सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर होगी और जो राज्य सरकार है वह भी इस रजिस्टर को एक्सेस कर सकेगी। तो ये जो प्रोविज़न है कहाँ किया गया है ये आपको याद रखना है सेक्शन 25 ए के अंदर। सेक्शन 26 में maintenance of state registers of driving licence के बारे में बात की गई है। सेक्शन 27 में power of central government to make rules, यानी कि केंद्र सरकार की नियम बनाने की शक्ति जो है इस अधिनियम के अंदर सेक्शन 27 में बताई गई है। तो जो सेंट्रल गवर्नमेंट है वह यहाँ पर किससे रिलेटेड प्रोविजन बनाएंगी, तो जो ड्राइविंग लाइसेंस है वह किन आधारों पर दिया जाना चाहिए, उसके लिए क्या टेस्ट होना चाहिए, इन सबसे रिलेटेड जो प्रोविज़न है वो सेंट्रल गवर्नमेंट के द्वारा यहाँ पर किए जाएंगे। Section 28 power of state government to make rules, यानी कि राज्य सरकार की जो नियम बनाने की शक्ति है वो सेक्शन 28 में दी गई है। तो यह चैप्टर 1 और चैप्टर 2 थे इस एक्ट के, जिसे जो इम्पोर्टेंट पॉइंट्स हैं वो हमने सारे यहाँ पर कवर किए हैं। अगर आपको कोई डाउट है तो आप हमसे कमेंट सेक्शन में या आप हमें मेल कर सकते हैं। हम कोशिश करेंगे कि आपके जो भी डाउट्स है उसे जल्द से जल्द सॉल्व करें। Thank you for watching. Please like, share and subscribe.